हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। न्यू AIR FORCE SCHOOL से रिक्रूटमेंट आई है और इस बारे में सारी जानकारी आपको दी जाएगी। रिक्रूटमेंट कहाँ से आई है, कब अप्लाई करना है, अप्लाई करने का प्रोसेस क्या रहेगा, एज क्राइटेरिया क्या रहने वाली है और किस किस पोस्ट की रिक्रूटमेंट आई है, सबसे इंपॉर्टेंट बातें, सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले, जी हाँ, उससे पहले आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और सहेलियों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएँ, ताकि जब भी नई रिक्रूटमेंट आए वो भी इस चैनल के माध्यम से उन रिक्रूटमेंट का फ़ायदा ले सकें, एक अदद जॉब जो है उनको मिल जाए। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए, जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे आपको नीचे जो है जॉब सेक्शन, टेंडर्स और एकेडमिक्स अपडेट आना है, I mean आएगा और आप यहाँ से देख पाओगे। सबसे पहले जॉब्स वाले क्राइटेरिया पे आपको आना है और जो पहली ही वैकेंसी है उस पर आपको क्या करना है, रीड मोर पे जो है क्लिक कर देना है। देखिए तेरह को ये जो है इन्होंने अपडेट दी है। अब देखो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, देखिए इस पीडीएफ में ना आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। देखिए तेरह छः तेरह छः को जो अपडेट आई है, यहाँ से दो डाउनलोड्स के ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। इनमें से कोई भी एक ऑप्शन पे आप क्लिक कर लो और देखिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ना, पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और इस पीडीएफ के माध्यम से आप सारी जानकारी ले सकते हैं। देख लेता हूँ मैं एक मिनट, जी हाँ, ये देखो ये एडोबी पे खुल जाएगा। देखो ये वैकेंसीज किस किस पोस्ट की आई हुई है। देखो यहाँ पे एक हेल्पर की वैकेंसी आई हुई है, इसके लिए इन्होंने अलग से पोस्ट निकाला हुआ था बाय the way. अब मैं दूसरी, ये देखो यहाँ से शायद दूसरी में भी जो है वैकेंसी ज़्यादा मिलेगी। हाँ, ये फाइनली टीचरों वाली वैकेंसी है। यहाँ से देख लो पीजीटी के लिए रिक्रूटमेंट आई है और पैनल वैकेंसी है ये, और मास्टर डिग्री होना आपके पास ज़रूरी है। साथ में 50% पीजी में होना, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन में 50% के साथ साथ आपका बीएड में भी 50% होना चाहिए। और कंसर्निंग सब्जेक्ट में जो है ग्रेजुएशन आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, जो कि क्या है, इकोनॉमिक्स है। और कुछ और चीज़ें देख लीजिए। अब बैचलर्स ऑफ एजुकेशन डिग्री यानी कि बीएड होना ज़रूरी है और एज ग्रुप 21 से 50 साल के बीच आपकी होनी चाहिए। और women candidate and physically handicapped candidate will be given age relaxation, यानी कि महिलाओं को और जो फिजिकली चैलेंज्ड पीपल हैं उनको, यानी कि जिसे आप बोलचाल की भाषा में विकलांग या फिर दिव्यांग कहते हो, उन्हें यहाँ पे फ़ायदा मिल जाएगा। आगे देख लेते हैं डिजायरेबल में यहाँ देखिए सी टेट मांगा गया है, लेकिन पीजी के लिए अगर आपने पेपर टू कर रखा है तो फ़ायदे में रहोगे आप। कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, साथ में सैलरी आपको पैंतीस हज़ार रुपये मिल जाएगी। आगे देख लेते हैं और पोस्ट कौन-कौन सी है। पीजीटी इंग्लिश की रेगुलर वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी ये आई हुई है, 50% वही क्राइटेरिया है। और बैचलर्स ऑफ एजुकेशन यानी कि बीएड होना जरूरी है, 21 से 50 साल उम्र सीमा भी इन्होंने दे रखी है। सैलरी पैंतीस हज़ार और वही सारी बातें, सी टेट वगैरह या फिर किसी भी स्टेट से अगर आपने टेट पास कर रखा है आप एलिजिबल अपने आप को पाते हो। पीजीटी वैकेंसी है, कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, याद रखिएगा ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है। 50% बीएड और 50% पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि हिस्ट्री से पोस्ट ग्रेजुएशन में 50%, एज 21 से 50 साल फिर से। आगे देखिए Knowledge of computer application, MS Office आपको चलाना आना चाहिए, हिंदी में बातचीत या फिर लिख सकते हो और पढ़ सकते हो चीज़ों को। सी टेट या फिर किसी भी स्टेट से अगर आपने टेट पास कर रखा है, काम आपका बन जाएगा। पैंतीस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी आपको मिल जाएगी। अगली पोस्ट है पीजीटी ज्योग्राफी की, कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है, सारे प्रोसेस सेम रहेंगे। इक्कीस से पचास साल एज होना चाहिए और ज्योग्राफी से फिफ्टी परसेंट आपका बीएड में भी फिफ्टी परसेंट और पीजी में भी फिफ्टी परसेंट होना ज़रूरी है। चलिए आगे देख लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट बातें। अगली जो रिक्रूटमेंट है टीजीटी कंप्यूटर साइंस की है, लीव वैकेंसी है ये, याद रखिएगा कोई अगर जॉब छोड़कर जाता है then you can apply here, आपको बहुत कम समय के लिए यहाँ पे रखा जाएगा। जो भी बातें हैं क्लियर करके मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट होना ज़रूरी है यहाँ पे, साथ में बीएड में भी फिफ्टी परसेंट होना ज़रूरी है। अब देख लेते हैं कंपलसरी है सी टेट या फिर यहाँ पे एक मिनट, सी टेट की इन्होंने ज़रूरत नहीं माननी चाहिए, बट यहाँ पे कंप्यूटर साइंस में सी टेट की क्या ज़रूरत है I really don't know. फिलहाल आगे देख लीजिए, ये खैर डिजायरेबल है और सैलरी यहाँ पे आपको तीन हज़ार रुपये कम देखने को मिलेगी, तैंतीस हज़ार रुपये। टीजीटी सोशल स्टडीज़ की रिक्रूटमेंट है, देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखना आपको ज़रूरी होता है, जो जो पोस्ट की रिक्वायरमेंट है। देखो बैचलर्स ऑफ एजुकेशन तो होना ज़रूरी है ही, साथ में आपका जो बैचलर्स डिग्री है वो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या फिर पॉलिटिकल साइंस किसी एक में से जो है ज़रूरी है। साथ में याद रखिएगा यहाँ पे देखो खेल हो गया है, हिस्ट्री या ज्योग्राफी होना ज़रूरी है, याद रखिएगा इस बात को। हिस्ट्री या ज्योग्राफी में कोई एक में फिफ्टी परसेंट होना ज़रूरी है, ये सारे सब्जेक्ट के लिए जाएंगे, बट हिस्ट्री ज्योग्राफी में फिफ्टी परसेंट का होना ज़रूरी है यहाँ पे। आगे देख लीजिए कुछ और चीज़ों को हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, टैकल करने की कोशिश करते हैं। इक्कीस से पचास साल सारी प्रोसेस सेम रहेगी। सी टेट का पेपर टू जो है होना ज़रूरी है, तैंतीस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी आपको दी जाएगी। एन टी टी की रिक्रूटमेंट है, एन टी टी में सैलरी कितनी मिलेगी आपको, सैलरी के बारे में ही सीधे देख लेते हैं हम लोग। अठारह हज़ार रुपये एन टी टी के लिए दिया जाएगा। आगे देखिए अकाउंट अकाउंट असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट आई है, यहाँ पे एज लिमिट 25 से 50 रखी गई है। 40 वर्ड पर मिनट अगर आप इंग्लिश में टाइप करते हो काम आपका बन जाएगा। आगे देख लेते हैं LAB ATTENDANT की रिक्रूटमेंट आई है, प्लस टू होना ज़रूरी है, सैलरी चौदह हज़ार ही है। COMPUTER LAB ATTENDANT की रिक्रूटमेंट है, सैलरी फिर से चौदह हज़ार रुपये रहेगी। अब देखिए स्कूल वेबसाइट इन्होंने दे रखा है, स्कूल की ईमेल आईडी भी दे रखी है। इंटरेस्ट कैंडिडेट क्या करेंगे, रिटर्न एप्लीकेशन बायोडेटा के साथ आपको जो है क्या करना है, स्कूल वेबसाइट पे अवेलेबल है। कहाँ जाना है उसके लिए देखिए लास्ट डेट तीन जुलाई रखी गई है, याद रखिएगा। रिटर्न टेस्ट भी लिया जाएगा और इंटरव्यू भी लिया जाएगा। कोई भी डाउट होता है ना तो नीचे कमेंट करके पूछिएगा, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है। स्कूल की ईमेल आईडी है, यहाँ से भी आप जो है इनसे बातचीत कर सकते हो, इनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। बाय the way मैं मोबाइल नंबर आपको दिखाने की कोशिश करूंगा अगर इन्होंने दे रखा है तो, नहीं I am sorry, but आप जब भी AIR FORCE SCHOOL जामनगर के वेबसाइट पे जाओगे तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे ना, वेट मैं आपको दिखाई देता हूँ क्या, ये देखो वेट, हाँ यहाँ देखो ये रहा मोबाइल नंबर, ये देख लो। यहाँ से जो है nine eight two five two three zero one five three, इस नंबर पे कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। कोई भी डाउट है तो इनसे पूछ लीजिए। ऑफिस आवर में कॉल करना है ग्यारह बजे से तीन बजे तक। अगर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट के रिक्रूटमेंट की जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट करके आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम मेंशन कर देना है। वीडियो आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, कृतज्ञ हूँ, ग्रेटिट्यूड है आपका। इसी तरह से प्यार बनाए रखें, अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक भी अब थोड़ा प्यार बरसाएं, उन तक भी वीडियो को पहुंचाएं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.